नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Uk Education Universe YouTube channel पे। दोस्तों, इससे पहले राजपाल सिंह सीरीज में हमने साहित्य से संबंधित आदिकाल पर डिस्कस किया था। आज हम डिस्कस करने वाले हैं पूर्व मध्यकाल पर, यानी कि जो हमारा भक्ति काल था उस पर आज हम डिस्कस करेंगे। और साथ ही जो इसका हमारा पूर्व मध्यकाल है या फिर भक्ति काल कहें, इसका जो कार्यकाल है वो 1375 से 1700 के बीच में देखने को मिलता है। दोस्तों, इसमें हम बात करेंगे कि कौन-कौन से हमारे निर्-, निर्गुण काव्य धारा के जो कवि हैं या फिर ज्ञानाश्रयी हैं, प्रेमाश्रयी हैं, या फिर जो हमारे सगुण के हैं, प्रेमाश्रयी हैं, सॉरी रामाश्रयी हैं, फिर कृष्णाश्रयी हैं, उन सभी चीज़ों के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। उससे पहले आप सभी लोगों के लिए एक ज़रूरी जानकारी। दोस्तों, ये जो आप हिंदी राजपाल सिंह सीरीज पढ़ रहे हैं उसमें चाहे MCQ से रिलेटेड वीडियो हो या फिर थ्योरी सेशन से रिलेटेड जितने भी हमारे वीडियोस के PDF हैं वो हमारे telegram channel पे मैं अपलोडेड कर दूंगा, आप लोग जाके वहाँ से भी उनको देख सकते हैं। telegram channel का लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर डालूंगा, आप लोग वहाँ से जाकर उनसे जुड़ सकते हैं। साथ ही, अ, जो हमारा हिंदी का राजपाल सिंह सीरीज चल रहा है उस पर अलग से उसकी एक प्लेलिस्ट बनी हुई है। यदि अगर आप लोगों ने पहले के वीडियोज़ नहीं देखे हैं तो आप लोग जाके वो वीडियोज़ देख सकते हैं। प्लेलिस्ट का लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर डाल दूंगा। साथ ही जो MCQ सीरीज चल रहा है हमारा राजपाल सिंह सीरीज में, उसका भी प्लेलिस्ट का लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर डाल दूंगा, आप लोग जाके वहाँ से उन चैप्टरों के MCQ सीरीज को लगा सकते हैं। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं पूर्व मध्यकाल या फिर भक्तिकाल पर। तो देखिएगा, सबसे पहले हम देखते हैं कि भक्तिकाल को कितने भागों में बांटा गया। तो दोस्तों, जो हमारा भक्तिकाल था, भक्तिकाल को दो भागों में बांटा गया। एक तो हमारी है निर्गुण काव्य धारा और दूसरी हमारी है सगुण काव्य धारा। दोस्तों, निर्गुण काव्य धारा जो थी हमारी, इसमें हमारी ज्ञानाश्रयी जो हमारी शाखा के या फिर संत काव्य के रूप में इसको हमने जाना है। दूसरा जो हमारा है उसको हमारा प्रेमाश्रयी शाखा या फिर सूफी काव्य के रूप में इसको हम लोग जानते हैं। वहीं अगर सगुण काव्य धारा की अगर बात करेंगे तो दोस्तों रामाश्रयी शाखा के जो कवि हैं इसमें देखने को मिलते हैं। वह वहीं अगर कृष्णाश्रयी शाखा के जो हमारे कवि हैं वो भी हमारे सगुण काव्य धारा में देखने को मिलते हैं। अच्छा, उसके बाद अगर बात करेंगे सबसे पहले कि भक्ति जो काल है वो है क्या है, तो दोस्तों देखिएगा, भक्ति शब्द की व्युत्पत्ति भज धातु से हुई है। भक्ति शब्द का सर्वप्रथम उल्लेख श्वेताश्वतर उपनिषद में मिलता है। भक्ति सूत्र के आदि प्रणेता नारद मुनि माने जाते हैं। तो दोस्तों, जो हमारे भक्ति सूत्र है उसके प्रणेता अगर किसे माने जाते हैं तो नारद मुनियों को माना जाता है। फिर देखिएगा, हिंदी साहित्य में भक्ति आंदोलन का प्रारंभ दक्षिण भारत के आलवार भक्तों की परंपरा से हुआ। इन आलवार भक्तों की संख्या 12 है। 12 आलवार भक्तों में प्रथम भक्त नम्मलवार या फिर षटकोप माने जाते हैं, जबकि महिलाओं भक्तों में आंडाल का नाम प्रमुख है, जिन्हें दक्षिण भारत की मीरा कहा जाता है। दोस्तों, जो हमारे आलवार भक्तों की जो संख्या है वो लगभग 12 हमारी बताई गई है, लेकिन उनमें से जो आलवार में जो प्रथम भक्त था वो हमारा कौन हो गया, नम्मलवार। ये पूछा जाएगा कि पहला आलवार भक्त हमारा कौन था, तो दोस्तों ये कौन हो गया हमारा नम्मलवार था। अगर उसी को अगर हम महिला भक्त भक्तों की अगर बात करेंगे तो इसको आंडाल के रूप में जाना जाता है, जिन्हें क्या कहा जाता है, दक्षिण भारत की मीरा के नाम से भी जाना जाता है। फिर देखिएगा, जो हमारे 12 आलवार भक्त थे फिर संत थे, अगर उनके नाम देखें तो सबसे पहले हमारा कौन हो गया, षटकोप कहें या फिर नम्मलवार कहें, दूसरा हमारा भूतयोगी, तीसरे हैं हमारे महद योगी या फिर भ्रांति योगी, चौथे हमारे हैं भक्तिसार, पांचवें हमारे सारा योगी, छठे हैं मधुर कवि, सातवें आपके कुलशेखर, आठवें हैं विष्णुचरित, नौवें आपके गोदा भक्ति, तमिल नाम आंडाल, और दसवें आपके हैं कौन, भक्तिरेंद्र रेणु, और ग्यारहवें आपके हैं मनुवाहन, और बारहवें आपके हैं परकाल। तो भक्ति के आद्य आचार्य रामानुज माने जाते हैं। अच्छा दोस्तों, जो हमारे भक्ति है, भक्ति के जो आद्य हमारे आचार्य हैं वो हमारे रामानुज को देखने को मिलता है। अगर देखा जाए तो ग्रियर्सन महोदय ने भक्तिकाल को हिंदी साहित्य का स्वर्ण युग कहा है। अच्छा, ग्रियन, ग्रियर्सन जो महोदय हैं इन्होंने क्या कहा है, जो भक्तिकाल है, भक्तिकाल को ही हिंदी का साहित्य का एक क्या कहा है, स्वर्ण युग के रूप में जाना गया है। फिर देखिएगा, आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने पूर्वमध्यकाल को भक्तिकाल कहा है। डॉक्टर नागेंद्र ने भक्तिकाल को पूर्वमध्यकाल कहा है। अब भक्तिकाल को दो भागों में बांटा गया है। उससे पहले ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अगर देखा जाए तो ग्रियर्सन महोदय ने क्या कहा था, जो भक्तिकाल है उसी को हिंदी साहित्य का स्वर्ण युग कहा था। ये क्वेश्चन पूछे जाएंगे कि हिंदी साहित्य के स्वर्ण युग के रूप में भक्तिकाल को किसने कहा था, तो हमारे ग्रियर्सन जी के द्वारा कहा गया था। दूसरी चीज़ अगर देखा जाए तो भक्तिकाल के रूप में पूर्वमध्यकाल को भक्तिकाल किसने कहा, तो दोस्तों ये हमारे रामचंद्र शुक्ल जी के द्वारा कहा गया। और पूर्वमध्यकाल को हमारा भक्तिकाल किसने कहा, तो डॉक्टर नागेंद्र जी के द्वारा कहा गया था। ये आप लोग ध्यान रखेंगे। फिर देखिएगा, भक्तिकाल दो भागों में बांटा गया है। एक तो हमारा सगुण काव्य धारा है, दूसरी हमारी निर्गुण काव्य धारा है। हम इसके बारे में पहले भी डिस्कस कर चुके हैं। अच्छा, निर्गुण काव्य धारा की अगर बात करें तो कुछ विशेषताएं इन शाखाओं में ईश्वर के निराकार रूप में उपासना की गई है। अच्छा दोस्तों, अगर निर्गुण काव्य धारा कह रहा है तो इसमें क्या करेगा, जो ईश्वर है ईश्वर की निराकार रूप में उसकी उपासना की गई है। अगर देखा जाए तो जाति प्रथा का विरोध एवं हिंदू मुस्लिम एकता पर विशेष बल दिया गया है। अब जो निर्गुण काव्य धारा थी इसमें क्या करा गया, जो जाति प्रथा है हमारी और जो हमारी हिंदू मुस्लिम जो एकता है उस पर विशेष बल दिया गया था। निर्गुण काव्य धारा की दो शाखाएं थी, एक तो हमारी ज्ञानाश्रयी जो संत काव्य था और दूसरा हमारा प्रेमाश्रयी थी जो हमारी सूफी काव्य के रूप में जानी जाती थी। फिर देखिएगा, इन्हें भी जाने में अगर देखा जाए तो क्या बोलता है कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने कबीरदास पर स्वतंत्र रूप से आलोचना नहीं लिखी। अब आचार्य जो हमारे कौन है, रामचंद्र शुक्ल जी हैं, उन्होंने कबीरदास पर स्वतंत्र रूप से कोई भी आलोचना नहीं लिखी है। दूसरा अगर देखा जाए तो गुरु नानक का जन्म तलवंडी नामक ग्राम में हुआ था और सूफी प्रेमाख्यानक रचनाओं की भाषा अवधि है। अगर देखा जाए तो रज्जब ने दादू की बानियों पर संग्रह अंगवधु शीर्षक के अंतर्गत किया है। अब उसके बाद देखा जाए तो अमीर खुसरो को सूफी मुक्तक काव्य का प्रथम रचयिता माना जाता है। रामविलास शर्मा ने भक्तिकाल को लोक जागरण काल की संज्ञा प्रदान की है। फिर देखिएगा, अवधि और ब्रजभाषा दोनों में रचना करने वाले कवि गोस्वामी तुलसीदास जी हैं, उन्हें जातीय कवि के रूप में भी जाना जाता है। अच्छा दोस्तों, जातीय कवि के रूप में किसे जाना जाता है, क्वेश्चन पूछा जाता है, तो हमारे गोस्वामी तुलसीदास जी को जाना जाता है। उन्होंने अवधि और जो ब्रजभाषा है दोनों में ही अपनी रचनाओं को करा हुआ है।
अगर फिर देखेंगे तो विष्णुदास ने वाल्मीकि नारायण का हिंदी भाषा में भाषा वाल्मीकि राम रामायण नाम से अनुवाद किया। अच्छा, विष्णुदास जो जी हमारे हैं उन्होंने जो वाल्मीकि रामायण का जो हिंदी भाषा में जो अनुवाद किया तो वो भाषा वाल्मीकि रामायण नाम से अनुवाद किया था। वल्लभाचार्य ने पुष्टि मार्ग की स्थापना करी थी। अच्छा, पुष्टि मार्ग की स्थापना किसके द्वारा करी गई तो वल्लभाचार्य क्वेश्चन पूछा जाता है। चौरासी वैष्णवों को वार्ता का संबंध वल्लभ संप्रदाय से है और आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने उत्तर मध्यकाल को रीतिकाल कहा था। ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि किसने उत्तर मध्यकाल को रीतिकाल के नाम से या फिर रीति रीतिकाल का नाम दिया, तो यह हमारे आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी के नाम से जाने जाएंगे। फिर देखिएगा अब हम बात करेंगे ज्ञानाश्रयी शाखा के जो संत काव्य है उसके बारे में। तो दोस्तों ज्ञानाश्रयी शाखा के जो संत काव्य हैं उनमें कबीरदास जी का सबसे पहले नाम आता है। तो कबीरदास जी ज्ञानाश्रयी शाखा के प्रमुख कवि थे। कबीर अरबी भाषा का शब्द है जिसका अर्थ है महान या श्रेष्ठ। ठीक हो गया। अगर जब बात आएगी ज्ञानाश्रय की या फिर संत काव्य की तो आप लोगों ने इतना याद रख लेना है कि उसमें कबीरदास जी का नाम सबसे पहले होगा, क्योंकि उन्होंने वही सबसे पहले कवि भी रहे हैं। और जो कबीर शब्द है ये हमारा किस भाषा का शब्द है तो अरबी भाषा का शब्द है जिसका अर्थ क्या होता है, श्रेष्ठ या फिर महान होता है। तो कबीरदास दिल्ली के सुल्तान सिकंदर लोदी के समकालीन थे। कबीर की बनियों का प्राचीनतम नमूना गुरु ग्रंथ साहिब में मिलता है। कबीर की बनियों का संग्रह बीजक कहलाता है जिसे संकलित करने का श्रेय उनके शिष्य धर्मदास को जाता है। अब सबसे पहले देखिएगा जो हमारे कबीरदास जी थे वो किसके समकालीन थे अगर पूछा गया तो दोस्तों हमारे सिकंदर लोदी के समकालीन ये थे। और वहीं अगर देखा गया तो कबीर की जो बनिया का प्राचीनतम नमूना है वो हमारा गुरु ग्रंथ साहिब में मिलता है। और कबीर की जो बनियों का संग्रह बीजक कहलाता है जिसे संकलित करने का जो श्रेय है वो किसको जाता है तो धर्मदास को जाता है। तो क्वेश्चन पूछा जाएगा कि हमारा जो कबीरदास का जो बीजक है उसको संकलित करने का श्रेय किसे जाता है तो धर्मदास। आप लोग इस तरीके से इसको याद करेंगे। डॉक्टर राजकुमार वर्मा ने संत काव्य धारा, आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने निर्गुण ज्ञानाश्रयी शाखा एवं हजारी प्रसाद द्विवेदी ने निर्गुण भक्ति साहित्य कहकर संबोधित किया है। फिर देखिएगा ज्ञानाश्रयी शाखा के कवि एवं उनकी रचनाएं अगर देखा जाए तो दोस्तों सबसे पहले तो हमारे कबीरदास जी ही आते हैं। कबीरदास जी अगर देखा जाए तो कबीरदास जी की जो सबसे पहली हमारी क्या थी रचना थी वो बीजक के रूप में जो हमारी क्या थी साखी, सबद, रमैनी, इनकी रचनाएं देखने को मिलती हैं। रैदास की अगर देखा जाए तो दोस्तों रैदास की हमारी बानी के रूप में देखने को मिलती है। गुरु नानक देव के अगर देखें तो इनकी रचनाएं ग्रंथ साहिब में संकलित हैं जिसके संकलनकर्ता गुरु अर्जन देव हैं। अच्छा दोस्तों गुरु नानक की जो रचनाएं हैं वो हमारे गुरु ग्रंथ साहिब में देखने को मिलती हैं और इसका जो संकलन करता है वो हमारे कौन है कहता है गुरु अर्जन देव हैं कहता है। फिर देखिएगा दादू दयाल की अगर बात करेंगे तो अंगबधु काव्य संग्रह या फिर हरिणवाणी की जो हमारी रचनाएं हैं वो हमारे दादू दयाल ने करी हैं। उसके बाद मलूक दास जी को अगर देखा जाए तो मलूक दास की जो रचना है वो रत्नखान, ज्ञानबोध और सुख सागर की जो रचना करी है वो हमारे मलूक दास जी ने करी है। फिर सुंदर श्याम सुंदर दास जी की अगर बात करें तो सुंदर विलास, ब्रजभाषा, ज्ञान समुद्र या फिर ब्रजभाषा के रूप में सुंदरदास जी को हमारा जाना जाता है।
अब विशेष देखा जाए तो क्या कह रहा है विशेष में कि रैदास को हिंदी का प्रथम दलित कवि माना जाता है। अच्छा, हिंदी का प्रथम दलित कवि के रूप में किसे जाना जाता है? तो दोस्तों ये हमारे कौन है? रैदास जी हैं। और सुंदरदास निर्गुण संत कवियों में सर्वाधिक पढ़े लिखे कवि थे। अच्छा, जो हमारे निर्गुण संत थे उन कवियों में सबसे सर्वाधिक पढ़े लिखे जो हमारे व्यक्ति थे तो वो हमारे कौन थे? सुंदरदास जी थे। कबीरदास की जो भाषा है दोस्तों, कबीरदास जी से बहुत से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, आप लोगों को विशेष ध्यान इस पर देने की आवश्यकता पड़ेगी। कबीरदास जी की जो भाषा है दोस्तों, वो हमारे रामचंद्र शुक्ल ने कबीरदास की जो भाषा है उसको सुधक्कड़ी कहा है। तो कबीरदास की भाषा को सुधक्कड़ी किसने कहा करके क्वेश्चन आता है, तो रामचंद्र शुक्ल जी के द्वारा कबीरदास की जो भाषा है उसको क्या कहा गया था? सुधक्कड़ी के रूप में नाम दिया गया था। फिर सुधक्कड़ी भाषा से आशय ऐसी भाषा से है जिससे अनेक प्रांतीय भाषाओं, बोलियों के शब्दों का मिश्रण मिलता है। श्याम सुंदर दास ने कबीरदास की भाषा को पंचमेल खिचड़ी कहा। अब जो श्याम सुंदर दास जी थे हमारे, रामचंद्र शुक्ल ने तो हमारे क्या कहा, सुदक्कड़ी भाषा कहा था, लेकिन श्याम सुंदर दास जी ने क्या कहा था, कबीरदास की जो भाषा है उसको पंचमेल खिचड़ी के रूप में प्रयोग किया गया था। वहीं अगर बात करेंगे हजारी प्रसाद द्विवेदी जी की, तो उन्होंने कबीरदास को, कबीरदास को भा, भाषा को, कबीरदास जी की जो भाषा है उसको वाणी का डिक्टेटर के रूप से संबोधित किया है। अच्छा दोस्तों, अगर देखेंगे तो ये सभी ही जो पॉइंट हैं हमारे, खासकर कबीरदास जी से रिलेटेड, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हमारे देखने को मिलते हैं, आप लोग इनको जरूर याद रखें। फिर देखिएगा प्रेमाश्रयी शाखा या फिर सूफी काव्य की अगर बात करेंगे, ज्ञानाश्रयी हमने देखा, अब हम लोग क्या देखने वाले हैं, प्रेम प्रेमाश्रयी शाखा या फिर सूफी काव्य के रूप में हम लोग देखेंगे। इससे पहले हमने संत काव्य को देख लिया था। फिर देखिएगा प्रेमाश्रयी काव्य के प्रमुख कवि मलिक मोहम्मद जायसी थे। अच्छा दोस्तों, अब अगर ज्ञानाश्रय की बात करेंगे तो ज्ञानाश्रयी जो हमारे थे उसके प्रमुख कवि के रूप में किसे जाना जाता है, कबीरदास जी को जाना जाता है। और प्रेमाश्रयी के जो हमारे प्रथम कवि हैं उसको हमारा मलिक मोहम्मद जायसी जी को जाना जाता है। अच्छा दोस्तों, आप लोगों ने देखा होगा पद्मावत एक रचना हमारी है, ये किसके द्वारा लिखी गई थी, आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएंगे। प्रेमाश्रय शाखा के प्रमुख कवि मलिक मोहम्मद जायसी थे। इस शाखा को प्रेम मार्गी माना जाता है क्योंकि प्रेम से ईश्वर की प्राप्ति होती है, ऐसी उनकी मान्यता है। अच्छा दोस्तों, जो प्रेमाश्रय शाखा के जो प्रमुख कवि थे वो मलिक मोहम्मद जायसी जी थे, और वो क्या कहते हैं कि इस शाखा को प्रेम मार्गी शाखा माना गया है क्योंकि इस क्योंकि प्रेम से ईश्वर की प्राप्ति होती है, ऐसी इनकी मान्यता थी। भक्तिकाल की सूफी काव्य धारा में ही परमात्मा को स्त्री और आत्मा को पुरुष के रूप में चिन्हित किया गया है। सूफी संतों की शैली मन मसनवी शैली है। और वहीं राजकुमार वर्मा वर्मा ने मुल्ला दाऊद को प्रेमाख्यान परंपरा का प्रवर्तक माना है। विभिन्न विद्वानों की दृष्टि से सूफी काव्य धारा प्रेम मार्गी शाखा के प्रथम कवि और उनकी रचनाएं। अच्छा दोस्तों, जो हमारे प्रेम मार्गी जो कवि हैं या फिर प्रेम प्रेम प्रेमाश्रय शाखा के जो प्रमुख कवि हैं एवं उनकी रचनाएं हैं, अगर उनको देखा जाए तो जो हमारे विद्वान थे गणपति चंद्र गुप्त के अनुसार कवि असाइत, इनकी जो रचना है वो हंसावली। वहीं आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी के अनुसार जो हमारे कवि हैं वो हैं कुतुबन, जो हमारे मृगावती उनकी प्रमुख रचना के रूप में जानी जाती है। डॉक्टर रामकुमार वर्मा के अनुसार मुल्ला दाऊद जो हमारे चंदायन जिनकी रचना देखने को मिलती है और डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी जी के अनुसार ईश्वरदास सत्यवती कथा जिनकी रचना देखने को मिलती है। और प्रमुख की बात करेंगे तो दोस्तों राजकुमार वर्मा जी के अनुसार जो मुल्ला दाऊद जी हैं उनके जो चंदायन है इसका उल्लेख अधिकतर देखने को मिलता है। फिर अगर अन्य कवि और उनकी रचनाओं की अगर बात करें तो प्रेमाश्रय शाखा के प्रमुख कवि एवं उनकी रचनाएं, तो जो हमारे कवि हैं असाइद जी, इनकी जो प्रमुख रचना है हमारी हंसावली, राजस्थानी भाषा में इसको लिखी गई है। दूसरी अगर बात करें हम नंददास जी की तो दोस्तों रूप मंजरी जो ब्रज भाषा में लिखी गई रचना है जो नंददास जी के द्वारा लिखी गई है। अच्छा, मलिक मोहम्मद जी की जो पद्मावत है, थोड़ी देर पहले मैंने आपको पूछा भी था तो आ गई है, यानी कि जो हमारी पद्मावत जो रचना है ये किसके द्वारा लिखी गई है, मलिक मोहम्मद जी के द्वारा द्वारा लिखी गई है। लेकिन किस भाषा में लिखी गई है, क्वेश्चन आजकल इस तरीके से पूछने लग गया है, तो आप लोग ध्यान रखेंगे अवधी भाषा में प्रबंध काव्य के रूप में इसको लिखा गया है। फिर अगर बात करेंगे दोस्तों अखरावट है, आखिरी कलाम, कन्हावत है या फिर चित्ररेखा या फिर कहरनामा जो है, ये भी हमारे मलिक मोहम्मद जायसी जी की रचनाएं देखने को मिलती हैं। फिर देखिएगा अगर मुल्ला दाऊद की बात करेंगे तो दोस्तों चंदायन जो अवधी भाषा में लिखी गई है ये मुल्ला दाऊद जी के द्वारा इसकी रचना करी गई है। कुतुबन जी ने मृगावती यानी कि अवधी भाषा में इसका उल्लेख किया है। वहीं अगर बात करेंगे ईश्वरदास की तो सत्यावती कथा जो अवधी भाषा में लिखी गई है उसके जो रचनाकार हैं वो ईश्वरदास जी को जाना जाता है। वहीं अगर कासिम शाह जी के द्वारा जो लिखी गई रचना है वो हमारी हंस वाजरी अवधी भाषा में इसको इन्होंने लिखा है। और मंझन की बात करेंगे तो मधुमालती जो अवधी भाषा में लिखी गई है वो हमारे कवि किसके रूप में जाने जाते हैं, मंझन जी के रूप में जाने जाते हैं। फिर देखिएगा शेख नबी जो हमारे ज्ञानदीप उनकी रचना है और अवधी भाषा में इसको लिखा गया है। उस्मान जी के द्वारा चित्रावली लिखी गई है जो हमारी अवधी भाषा में इसकी रचना करी गई है। और वहीं अगर बात करेंगे नूर मोहम्मद की तो दोस्तों इंद्रावती या फिर अवधी भाषा में इसका उल्लेख करा गया है। अनुराग बांसुरी जी, अनुराग बांसुरी इनकी दूसरी रचना के रूप में देखी जाती है जो हमारे नूर मोहम्मद इसके रचनाकार के रूप में जाने जाते हैं। अब विशेष देखिएगा आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने पद्मावत को समासोक्ति कहा है। अच्छा, आचार्य राम रामचंद्र शुक्ल जी ने जो हमारी पद्मावत है उसको हमारा क्या कहा गया है, समासोक्ति कहा गया है। मलिक मोहम्मद जायसी जी के द्वारा इसकी रचना करी गई थी। जायसी को हेतु प्रेक्षा या फिर उत्प्रेक्षा बादशाह कहते हैं। अच्छा, जो जय मलिक मोहम्मद जायसी जी हैं हमारे, इनको हेतु प्रेक्षा या फिर उत्प्रेक्षा का बादशाह के रूप में भी जाना जाता है। फिर देखिए मुल्ला दाऊद को हिंदी का प्रथम सूफी कवि माना जाता है। इन्होंने ठेठ अवधि की रचना करी थी। अच्छा दोस्तों, मुल्ला दाऊद जी जो हैं इनको हमारे क्या माना जाता है, हिंदी का प्रथम सूफी कवि के रूप में जाना जाता है। इन्होंने क्या करा था, जो ठेठ अवधि है उसकी रचना करी हुई थी। आलोचक विजयदेव नारायण शाही ने पद्मावत को हिंदी में अपने ढंग से अकेली ट्रेजिक कृति कहा है। अच्छा, आलोचक जो हमारे विजयदेव नारायण जी हैं उन्होंने क्या कहा, जो पद्मावत है उसने हिंदी में अपने ढंग से अकेले ही क्या कहा, इसको ट्रेजिक कृति के रूप में इसको मान्यता दी है। फिर देखिएगा आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने प्रेमाख्यान परंपरा का हिंदी में प्रवर्तक प्रथम कवि कुतुबन को माना है। अच्छा, उसके बाद देखेंगे दोस्तों हम सगुण काव्यधारा की अगर बात करेंगे तो हमने इसमें निर्गुण काव्यधारा देख ली है। निर्गुण काव्यधारा में हमने एक तो ज्ञानाश्रयी, दूसरे हमने कौन से देखी थी, प्रेमाश्रयी कवियों को देखा। अब हम लोग देखने वाले हैं सगुण काव्यधारा को। अच्छा, सगुण काव्यधारा में हमारे कौन से कवि होंगे उनके बारे में हम आज डिस्कस करेंगे। फिर देखिएगा सगुण काव्यधारा इस शाखा के अंतर्गत ईश्वर के मूर्ति रूप की उपासना की बात कही गई है। सगुण काव्यधारा की भी दो शाखाएं हैं, एक तो हमारे कौन सी होगी रामाश्रयी शाखा और दूसरी हमारे कृष्णाश्रयी शाखा होगी। यानी कि ऐसे लोग जो हमारे राम को मानते हैं या फिर उस शाखा के हैं, राम को मानने वाले शाखा के हैं, और दूसरे हमारे जो कृष्ण को मानने वाले शाखा के हैं। अगर रामाश्रयी शाखा की अगर बात करें तो इस शाखा के कवि मर्यादा पुरुषोत्तम राम को अपना आराध्य मानकर रचनाएं करते हैं और राम भक्ति धारा के प्रतिनिधि कवि तुलसीदास जी थे। अच्छा दोस्तों, जो हमारे राम भक्ति धारा के प्रथम प्रतिनिधि जो कवि हैं वो हमारे किसके रूप में जाने जाते हैं? तुलसीदास जी के रूप में जाने जाते हैं। अगर देखा गया कि रामाश्रय शाखा के जो प्रमुख कवि हैं एवं उनकी रचनाएं हैं तो सबसे पहले उसमें किसका नाम आता है? तो ये हमारे तुलसीदास जी का ही नाम देखने को मिलता है। अच्छा दोस्तों, तुलसीदास जी के नाम पर अगर देखें तो देखिएगा रामचरितमानस जो हमने देख हमें जो देखने को मिलती है कि अवधी भाषा में जो लिखी गई है, क्योंकि आजकल रामचरितमानस किसने लिखी नहीं पूछा है, पूछता क्वेश्चन ये है कि रामचरितमानस किस भाषा में लिखी गई है, तो अवधी भाषा में लिखी गई है, किसके द्वारा? तो तुलसीदास जी के द्वारा लिखी गई है। विनय पत्रिका है जो इनके द्वारा ब्रजभाषा में लिखी गई है। कवितावली है जो ब्रजभाषा में लिखी गई है। गीतावली है जो मुक्तक काव्य में लिखी गई है। और वहीं दोहावली की बात करेंगे तो हमारी ब्रजभाषा में, और कृष्ण गीतावली ब्रजभाषा में, रामलला नहछू, बरवे रामायण, पार्वती मंगल, जानकी मंगल, वैराग्य, संदीपनी, हनुमान बाहुक, रामाज्ञा, प्रश्न, अग्नि परीक्षा जितनी भी हमारे देखने को मिलती हैं तो ये सभी ही किसके हैं, रचनाएं हैं हमारे तुलसीदास जी के हैं। तुलसीदास जी को अवधि और ब्रजभाषा इन दोनों में ही इनकी जो रचनाएं हैं वो अधिकतर देखने को मिलती हैं। फिर देखिएगा दोस्तों, अगर आगे की बात करेंगे तो वाल्मीकि जी के द्वारा हमारे क्या लिखी गई है, रामायण लिखी गई थी, जो हमारी संस्कृत भाषा में जिसका उल्लेख देखने को मिलता है। दूसरा अगर रामानंद जी को देखें तो दोस्तों रामानंद जी के द्वारा राम आरती के रूप में इन्होंने लिखा है। नाभादास जी की अगर बात करेंगे तो अष्टयाम यानी कि ब्रजभाषा में और भक्तमाल इन्होंने ब्रजभाषा में रचना करी है। केशवदास जी ने हमारी रामचंद्रिका प्रबंध काव्य विज्ञान गीता आध्यात्मिक जो ग्रंथ है वो केशवदास जी के द्वारा रचित है। वहीं अगर नरहरिदास की अगर बात करें तो पौरुषेय जो रामायण है वो हमारे नरहरिदास जी ने लिखी है। अगर अग्रदास की बात करेंगे तो राम भंजन मंजरी, रामाष्टमयाम, कुंडलिया, ध्यान मंजरी, हितोपदेश और उपासना वावनी जो हमारी रचनाएं हैं ये अग्रदास जी के द्वारा करी गई हैं। अच्छा, ईश्वरदास जी की अगर बात करेंगे तो दोस्तों भरत मिलाप है, अंगद पेज है, सत्यवती कथा, ये सभी हमारे ईश्वरदास जी के द्वारा लिखी गई हैं। सेनापति हमारी कवित्त रत्नाकर ब्रजभाषा और काव्य कल्पद्रुम जो है वो हमारे सेनापति जी के द्वारा रचित देखने को मिलती हैं। अच्छा, विशेष की बात करें तो रामचंद्र शुक्ल के अनुसार जिस प्रकार रामचरितमानस का का गान करने वाले भक्त कवियों में स्वामी तुलसीदास का स्थान सर्वश्रेष्ठ है, उसी प्रकार कृष्णचरित का गान करने वाले भक्त कवियों में महात्मा सूरदास जी का है। अगर बात करेंगे हम रामस्वरूप चतुर्वेदी ने रामचंद्रिका को छंद का अजायब घर कहा। केशवदास को अलंकारों का बादशाह कहते हैं। वहीं बात करेंगे केशवदास हिंदी के प्रथम अलंकार निरूपक आचार्य हैं। रामचरितमानस को राम भक्त काव्य धारा काव्य का सबसे प्रसिद्ध काव्य माना जाता है। अच्छा दोस्तों, इसमें हमारे तीन चार जो क्वेश्चन है वो बड़े इंपॉर्टेंट निकल के आ रहे हैं। यानी कि चतुर्वेदी ने रामचंद्रिका को छंदों का अजायब घर कहा है और केशवदास को अलंकारों का बादशाह, यानी कि अलंकारों का बादशाह किसे कहा जाता है तो केशवदास जी को। अलंकार निरूपक आचार्य के रूप में किसे जाना जाता है तो ये भी हमारे केशवदास जी को जाना जाता है। अगर वहीं बात करेंगे रामचरितमानस में राम भक्ति काव्य का सबसे प्रसिद्ध काव्य माना जाता है, ठीक हो गया। अगर वहीं बात करेंगे राम कथा से संबंधित प्रथम प्राप्त ग्रंथ वाल्मीकि नारायण है, जिसकी रचना ग्यारहवीं सदी में की गई थी। अगर दूसरी बात करेंगे तुलसीदास के रामचरितमानस में कुल सात कांड हैं, जिसमें सबसे बड़ा जो कांड है वो बाल कांड के रूप में जाना जाता है, जबकि सबसे छोटा जो कांड है वो हमारा किंकिष्ठा कांड के रूप में जाना जाता है। अच्छा दोस्तों, ये क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं भविष्य में आने वाले एग्जामों में कि जो हमारे तुलसीदास जी द्वारा जो रचित रामचरितमानस है उसके कुल कितने खंड हैं, तो सात खंड हैं या फिर सात कांड हैं। उन कांडों में से सबसे बड़ा जो कांड है वो हमारा बाल कांड है और सबसे छोटा जो कांड है वो हमारा कौन सा है, किंकिष्ठा कांड के रूप में जाना जाता है। इसकी रचना दो व सात माह और छब्बीस दिन में हुई थी। इन सातों कांडों का सही क्रम इस प्रकार है। देखिएगा वो सात कांड हमारे कौन कौन से देखने को मिलते हैं उनके बारे में भी बात करी गई है। तो सबसे पहला जो है वो हमारा कौन सा हो गया, बाल कांड हो गया। उसके बाद हमारा कौन सा है, अयोध्या कांड है। फिर उसके बाद हमारा अरण्य कांड है। फिर देखेंगे तो किंकिष्ठा कांड है और उसके बाद सुंदरता कांड, सुंदर कांड हो गया और लंका कांड और उसके बाद हमारा उत्तर कांड के रूप में इसको जाना गया है। इसमें अयोध्या कांड को हृदय कांड भी कहा जाता है। अच्छा दोस्तों, जो हमारा तुलसीदास जी द्वारा रामचरितमानस लिखी गई है उसमें जो अयोध्या कांड है उसको हमारा हृदय कांड के रूप में भी जाना जाता है और जो हमारा किंकिष्ठा कांड है उसकी रचना हमारी काशी में करी गई थी। एक इससे दो क्वेश्चन है, एक तो सबसे छोटा है और दूसरा इसकी जो रचना है वो हमारे कहाँ पर करी गई है, काशी में करी गई है। रचना की दृष्टि से केशवदास रीतिकाल के कवि में किंतु काल के अनुसार भक्तिकाल के कवि हैं। अच्छा दोस्तों, अगर देखा जाए तो रचना की दृष्टि से जो केशवदास जी हैं वो हमारे रीतिकाल के कवि के रूप में जाने जाते हैं, किंतु जो काल के अनुसार देखें तो वो भक्तिकाल के कवि हैं। इस तरीके से हमें बताता है। तो दोस्तों, आज हमने रामाश्रय शाखा के जो कवि हैं उनके बारे में डिस्कस किया। कल हम बात करेंगे कृष्णाश्रय शाखा के जो कवि हैं उनके बारे में और डिटेल में जानेंगे कृष्ण जो हमारे कृष्णाश्रय शाखा के जो कवि हैं और उनके बारे में। तो दोस्तों, हिंदी राजपाल सिंह सीरीज में हम डेली ही साहित्य की एक वीडियो लेकर आ रहे हैं। अ, मैं उम्मीद करता हूँ बहुत जल्द हम इसको ख़त्म करेंगे, लेकिन बहुत लंबा चैप्टर है तो समय ज़रूर लगेगा, लेकिन हम लोग इसको बड़े प्यार से इत्मीनान से पढ़ने के बाद ही इसको ख़त्म करने का प्रयास करेंगे। तो दोस्तों, आप लोग हमारे telegram channel से अधिक से अधिक संख्या में जुड़ें ताकि आप लोगों को इनकी PDF भी मिल जाए और साथ ही, अ, अन्य वीडियो जो आप लोगों ने अगर नहीं दे रखे, देख रखे हैं हिंदी से रिलेटेड, चाहिए आप UPPSC के, UPPSC की तैयारी कर रहे हैं या फिर आप UKPSC की तैयारी कर रहे हैं, UKSI की कर रहे हैं या फिर UPSI की कर रहे हैं, तो आप लोगों के लिए कहीं ना कहीं उन सब्जेक्टों के लिए या फिर आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग जो ये चैप्टर हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट साबित होने वाले हैं। तो दोस्तों, यदि अगर आप लोगों को ये वीडियोज़ अच्छी लग रही हैं तो आप लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ चैनल को जरूर शेयर करें, बाकी लाइक करें, कमेंट करें और बने रहिएगा Uk Education Universe YouTube channel के साथ। धन्यवाद।